Hello students, you most welcome. Patwari exam में जितने भी कंप्यूटर के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, ये उन सारे क्वेश्चंस का संग्रह है। आप इसको एक बार ज़रूर देख लेना। और ये सारे संभावित प्रश्न हैं, इनको आप वन लाइनर फॉर्मेट के अकॉर्डिंग याद कर सकते हैं, रिवाइज कर सकते हैं।
कंप्यूटर के संदर्भ में WOM write once write many का संक्षिप्त रूप है। एक विशिष्ट विशेषता कौन सी है जिसके द्वारा एक व्यक्तिगत कंप्यूटर में सीडी रोम ड्राइव को वर्गीकृत किया जा सकता है? Data transfer rate. CD ROM disc को पढ़ने के लिए आपको लेज़र बीम की आवश्यकता होगी। डीवीडी का आकार गोल होता है। एक स्टैंडर्ड फ्लॉपी डिस्क में एक दशमलव चार चार एम बी डेटा होता है। फ्लॉपी डिस्क का आकार जो सामान्य रूप से उपयोग किया जाता है साढ़े तीन इंच का होता है। फ्लॉपी डिस्क का उपयोग कंप्यूटर में सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस के सिस्टम के रूप में यूज़ होता है। कंप्यूटर मेमोरी का एक क्षेत्र जहां बार बार एक्सेस किए गए डेटा को तेज़ी से एक्सेस के लिए स्टोर किया जा सकता है, कैश कहलाता है। कैश मेमोरी एक बहुत ही उच्च गति वाली सेमीकंडक्टर मेमोरी है जो सीपीयू को गति प्रदान करती है। कैश सीपीयू और रैम मेमोरी के बीच का कार्य करता है। Cache memory locality of reference के सिद्धांत पर काम करती है। IT में कैश से किसी शब्द को हटाते ही मुख्य मेमोरी को अपडेट करने की विधियां राइट बैक कहलाती है। डिस्क पर स्टोरेज के लिए डेटा का डिस्क पर स्टोरेज के लिए डेटा फाइल के आकार को कम करने की प्रोसेसिंग को कंप्रेशन कहा जाता है। IT में एसोसिएटिव मेमोरी को कंटेंट एड्रेसेबल मेमोरी कहते हैं। फिजिकल मेमोरी को निश्चित आकार के ब्लॉकों को ब्लॉकों में तोड़ना फ्रेम्स कहलाता है। गार्बेज कलेक्शन में पूरे फाइल सिस्टम को ट्रेस करना शामिल है जो हर उस चीज़ को चिन्हित करता है जिसे एक्सेस नहीं किया जा सकता। मेमोरी प्रबंधन एक से अधिक कंप्यूटिंग कार्यों में प्रदान करने के लिए मेमोरी में स्पेस को पुनर्व्यवस्थित करना और आवंटित करना कहलाता है। डायरेक्ट एक्सेस फाइल को रैंडम एक्सेस के रूप में भी जाना जाता है। माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ में दो प्रमुख फाइल सिस्टम कौन कौन से हैं? F A T thirty two और N T F S.
कंप्यूटर में मेमोरी डिवाइस के रूप में किस सर्विस का उपयोग होता है? फ्लॉपी डिस्क का इस्तेमाल किया जाता है। कंप्यूटर में मेमोरी डिवाइस के रूप में किस सर्किट का उपयोग किया जाता है? Flip flop. डेटा ट्रांसमिशन की गति को मापने के लिए सामान्यतः उपयोग की जाने वाली यूनिट बिट्स प्रति सेकेंड है। डेटा लॉजिक के इनपुट आउटपुट कंट्रोलर के एक पहलू को बफरिंग कहा जाता है। ऑप्टिकल डिस्क पर लिखने की प्रक्रिया बर्निंग कहा जाता है। कंटेंट एड्रेसेबल मेमोरी का उपयोग बहुत तेज गति से खोज करने वाले एप्लीकेशन के लिए किया जाता है। कंप्यूटर विज्ञान में डेटा पर खतरा कब होता है? रोड या राइट के क्रम बदलने पर। डी ए एस डी में ए का फुल फॉर्म एक्सेस होता है। यूएसबी सेकेंडरी प्रकार का स्टोरेज डिवाइस है। हार्ड डिस्क किस प्रकार के डेटा स्टोरेज डिवाइस का उदाहरण है? Secondary storage. कंप्यूटर द्वारा उपयोग किए जाने वाले प्रोग्राम और डेटा उपलब्ध कहाँ होंगे? स्टोरेज में। निम्न में से कौन सा एक ऑप्टिकल डिस्क है? इनमें से सुपर डिस्क। कंप्यूटर में उपयोग किए जाने वाले स्टोरेज डिवाइस डिवाइसेस कौन से हैं? Floppy disk, hard disk, punch tape, सभी। जहां एच डी डी मतलब हाइब्रिड हार्ड डिस्क ड्राइव एक ऐसी टेक्निक है जहां पारंपरिक डिस्क ड्राइव को सामान्य उपयोग के दौरान डेटा को कैश करने के लिए आमतौर पर एक सौ अट्ठाईस एम बी या उससे अधिक की नॉन वोलेटाइल फ्लैश मेमोरी के साथ जोड़ा जाता है। संयुक्त राज्य अमेरिका में कोलंबिया यूनिवर्सिटी मेडिकल स्टोर के शोधकर्ताओं ने मैग्नेटिक टेप को दुनिया के सबसे छोटा डेटा रिकॉर्डर में बदल दिया है। 1990 में W W W world wide web को किसने विकसित किया, जिसने एक नए प्रकार की सूचना प्रदान की? टिम बर्नर्स-ली ने। किस मोड से जुड़े हुए कंप्यूटर एक दूसरे को सीधे फ्रेम भेज सकते हैं? Ad hoc mode. IT में आउटगोइंग एक्नॉलेजमेंट में अस्थायी रूप से देरी करने की तकनीक को ए आर रिक्वेस्ट के नाम से जाना जाता है। क्लाउड कंप्यूटिंग एक प्रकार की कंप्यूटिंग है जो एक ही नेटवर्क पर गणना, भंडारण और यहाँ तक कि अनुप्रयोगों को क्रियान्वित करती है। नेटवर्क के भीतर कई कंप्यूटरों द्वारा भेजे गए विशाल डेटा के साथ नेटवर्क ओवरलोडेड होता है, तब डेटा भेजने के लिए नेटवर्क की अक्षमताओं को कॉन्गेशन कहा जाता है।
इंटरनेट के समानार्थी है गोफर, इंट्रानेट, साइबर स्पेस या डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू। सही उत्तर है साइबर स्पेस। एक दूसरे के लंबवत निर्मित ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज रेखाओं की एक श्रृंखला के नेटवर्क किस रूप में जाने जाते हैं? ग्रिड प्रणाली के रूप में। नेट you net neutrality क्या है? Net neutrality internet service provider और सरकारों को इंटरनेट पर सभी डेटा के साथ समान व्यवहार करना चाहिए। IT में बैंडविड्थ बढ़ाने के लिए जिस टेक्निक का इस्तेमाल होता है वो मेमोरी इंटरलीविंग कहलाता है। वर्ल्ड वाइड वेब की अवधारणा किसने विकसित की? माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ने। माइक्रोसॉफ्ट ने, वर्ड नहीं होगा। इंटरनेट में किस प्रकार के स्विचिंग का उपयोग किया जाता है? याद रखना, पैकेट स्विचिंग का इस्तेमाल होता है। निम्न में से कौन एक कंप्यूटर नेटवर्क नहीं है? Wide area network, local area network, personal network, metropolitan area network. तो याद रखना, पर्सनल नेटवर्क कंप्यूटर नेटवर्क नहीं है। पैकेट को स्रोत से गंतव्य स्थान तक स्थानांतरित करने का मार्ग तय करने के लिए किस एल्गोरिदम का उपयोग होगा? राउटिंग। नेटवर्क में एक छोटे से संदेश को एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन तक पहुंचाने के लिए टोकन के रूप में जाना जाता है। डब्ल्यू एल एल का मतलब वायरलेस इन लोकल लूप कहलाता है। एक आईपी एड्रेस 32 बिट नंबर होता है। इंटरनेट से कंप्यूटर मेमोरी में फाइल ट्रांसफ़र करने की प्रक्रिया डाउनलोडिंग कहलाती है। ये सारे रिपीटेड क्वेश्चन हैं, इस सीरीज़ को आप ज़रूर देख लेना। अगर आपने पिछला कोई एग्ज़ाम दिया है तो आपको यकीन होगा कि यही सारे क्वेश्चन रिपीट होते हैं। आप किसी भी स्टेट से तैयारी कर रहे हैं, अगर आप वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें कंप्यूटर सब्जेक्ट पूछा जाता है तो आप इसको एक बार ज़रूर देखना। किसी भी स्टेट का एग्ज़ाम हो, कंप्यूटर सब्जेक्ट मतलब वही क्वेश्चन होते हैं, कोई नए नए क्वेश्चन अपने अपने स्टेट के हिसाब से नहीं बनते। इंटरनेट वैश्विक संचार, सूचना साझाकरण और सेवाओं के एक सुविधाजनक साधन के रूप में उभरा हुआ है। इंटरनेट बनाने वाले कंप्यूटर नेटवर्क जैसे टेलीफोन, अंडर वाटर केबल और उपग्रहों से जुड़े होते हैं। अर्पानेट वह नेटवर्क था जो इंटरनेट का आधार बना। क्या परिभाषित किया गया है? एक निजी नेटवर्क जो इंटरनेट प्रौद्योगिकी और सार्वजनिक दूरसंचार प्रणाली का उपयोग किसी व्यवसाय की जानकारी या संचालन के हिस्से को आपूर्तियों, विक्रेताओं, भागीदारों, ग्राहकों या अन्य व्यवसायों के साथ सुरक्षित रूप से साझा करने के लिए करता है। एक्स्ट्रानेट। ब्राउज़र को वेब पेज देखने के लिए एचटीएमएल को पढ़ने और व्याख्या करने के लिए डिज़ाइन किया गया है।
एक एड्रेस, एक ऑफसेट, एक वेब रजिस्टर, एक इंडेंट रजिस्टर, ये सभी बना देता है। वर्ल्ड वाइड वेब पर दूसरी सबसे अधिक इस्तेमाल की जाने वाली भाषा चीनी है। ई कॉमर्स यूज़र को खाते तक पहुंचाने और बिलों का भुगतान करने की अनुमति देता है।
चाहे आप किसी भी स्टेट से बिलोंग कर रहे हो, अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें कंप्यूटर सब्जेक्ट पूछा जाता है, तो ये सीरीज़ सभी बच्चों के लिए सभी स्टेट में रामबाण साबित होने वाली है। चलिए सारे क्वेश्चंस कंप्लीट कर लेते हैं। एक ऐसे व्यक्ति का वर्णन करने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला शब्द जो ऑनलाइन इंटरनेट की खोज में काफ़ी समय बिताता है, नेट एडिक्ट कहलाता है। इंटरनेट पर सूचना तक पहुंचने के लिए किस एप्लीकेशन का उपयोग किया जाएगा? Web browser. किसी संगठन के परिचय के वेब पेज को क्या कहेंगे? वेबसाइट। बुकमार्क किसी पसंदीदा वेबसाइट को अपने ब्राउज़र में सहेज कर त्वरित रूप से एक्सेस करने का एक तरीका बुकमार्क कहलाता है। सफारी एक प्रकार का ब्राउज़र है। वेबसाइट के पहले पेज को हम क्या कहेंगे? होम पेज कहेंगे। मोजिला फायरफॉक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। पहला वेब ब्राउज़र कौन सा था? Netscape Navigator. Mosaic National Centre for Super Computing Application द्वारा विकसित एक वेब ब्राउज़र था। एक पूर्ण यूआरएल में इंटरनेट पर एक फाइल का पूरा पता होता है। नेटस्केप नेविगेटर एक वेब ब्राउज़र है। वर्ल्ड वाइड वेब वेब पर फाइलों के स्थान को सूचित करने के लिए यूआरएल के रूप में जाने जाने वाली एड्रेसिंग स्कीम का उपयोग करता है। डोमेन नामों में एक्सप्रेशन डॉट ए यू का अर्थ ऑस्ट्रेलिया है। ये एक्सप्रेशन नहीं, एक्सटेंशन है। डोमेन नामों में एक्सटेंशन डॉट ए यू का अर्थ ऑस्ट्रेलिया है। कंप्यूटर की भाषा में यूआरएल में आर का अर्थ है रिसोर्स। अल्टाविस्टा एक सर्च इंजन है। अल्टाविस्टा एक सर्च इंजन। लोकप्रिय सर्च इंजन गूगल नाम का एक गूगल शब्द से लिया गया है। इस शब्द का मतलब एक अंक के बाद सौ शून्य कहलाता है। गूगल मैप्स एक ई कॉमर्स वेबसाइट नहीं है। ईमेल की अवधारणा किसने विकसित की? रे टॉमलिंसन ने। ईमेल सिस्टम में कितने प्रकार के प्राप्तकर्ता होते हैं? तीन प्रकार के। ईमेल का आविष्कार किसने किया? रे टॉमलिंसन या शिवा अय्यादुरई ने।
ईमेल स्पैम से संबंधित है। पहली वेब आधारित ईमेल सेवा कौन सी थी? हॉटमेल। ईमेल पते का कौन सा भाग प्रारूप सही है? X Y Z at the rate website dot com इस तरीके से लिखा जाता है, जो बिल्कुल सही प्रारूप है। अब कंप्यूटरों के समूह को टेलीफोन लाइनों की सहायता से बिना एक छोटे से क्षेत्र में आपस में जोड़ा जाता है तो इसे लोकल एरिया नेटवर्क लेन कहा जाता है। इंटरनेट के संबंध में मेन का पूरा नाम मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क है। मेन एक हाई स्पीड नेटवर्क है जो किसी शहर या कस्बे में स्थानीय नेटवर्क को जोड़ता है। एक संचार नेटवर्क जो क्षेत्रीय, राष्ट्रीय और वैश्विक क्षेत्र में बड़े संगठनों द्वारा उपयोग किया जाता है, वैन कहलाता है। लाखों कंप्यूटर नेटवर्क का एक विशाल नेटवर्क इंटरनेट कहलाएगा। यूडीपी एक कनेक्शन रहित प्रोटोकॉल है। एक प्रोटोकॉल संचार करने वाले पक्षों के बीच एक समझौता है कि संचार कैसे आगे बढ़ता है। निम्नलिखित में से कौन सा विषम है? इसमें एस एन एम पी विषम है। इंटरनेट द्वारा किसी स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल का सर्वाधिक व्यापक रूप से उपयोग टीसीपी आईपी द्वारा किया जाता है। एक प्रकार का इंटरनेट अकाउंट जिसमें कंप्यूटर सीधे नेट से नहीं जुड़ा जाता है, टीसीपी आईपी अकाउंट है। ईमेल प्राप्त करने के लिए प्रयुक्त प्रोटोकॉल पॉप थ्री है। कंप्यूटर और कंप्यूटर नेटवर्क एक दूसरे के साथ संचार करने के लिए ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल का उपयोग करके सूचनाओं का आदान प्रदान करते हैं। इंटरनेट के संदर्भ में आईपी का क्या अर्थ है? इंटरनेट प्रोटोकॉल कहलाता है। इंटरनेट पर एक कंप्यूटर जो एचटीटीपी प्रोटोकॉल का उपयोग करता है उसे वेब सर्वर कहा जाता है। वह उपकरण जो कंप्यूटर आउटपुट को टेलीफोन लाइनों पर ट्रांसमिशन के लिए परिवर्तित करता है, मॉडेम कहलाता है। मॉडेम लंबी दूरी के प्रसारण की शुरुआत में डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में बदलने वाला उपकरण है। टेलनेट एक प्रोटोकॉल है। टेलनेट का अर्थ है टेलीफोन नेटवर्क। वायरलेस नेटवर्किंग स्थापित करने के लिए उपयोग की जाने वाली टेक्निक ब्लूटूथ कहलाती है। डेटा लिंक लेयर में किस उपकरण का उपयोग किया जाएगा? ब्रिज का। विभिन्न कंप्यूटर एक लेन से एक केबल और एक इंटरफेस कार्ड द्वारा जुड़े हुए होते हैं। निम्नलिखित समूह में से विषम शब्द की पहचान करें जिसमें माइक्रोवेव अलग है। मॉडेम नाम मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर से लिया गया है। IT network में फिजिकल लेयर में किस डिवाइस का उपयोग होगा? रिपीटर का। नेटवर्क लेयर में किस डिवाइस का उपयोग होता है? राउटर का। वॉइस केबल्स के स्थान पर ऑप्टिकल फाइबर का उपयोग किया जाता है क्योंकि वे चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न नहीं करते हैं। कंप्यूटर नेटवर्क में ब्रिज का क्या उपयोग है? दो नेटवर्क को जोड़ने का काम करते हैं।